सो फाइनली निफ्टी ने दिखा दी है हलचल और आप सब इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा क्यूरियस होंगे कि एक्सपायरी पर क्या क्या हो सकता है। सो, क्या हो सकता है इसके बारे में आज हमारे पास एक एक्सपर्ट कनेक्टेड है जो कि एक सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल है और वो आपको ये बताने वाले हैं कि एक्सपायरी के लिए आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है both in Nifty and bank Nifty. तो दोनों की आपको एनालिसिस मिलने वाली है with none other than Mister Amit Jain. Amit ji, स्वागत है आपका हमारे गो self show पर।
No, thank you so much, thank you so much.
So finally sir, आज लास्ट वन आवर में निफ्टी में एक बड़ा मूव दिखा है और लोग बहुत ज़्यादा क्यूरियस हैं कि आगे क्या हो सकता है जानने के लिए। तो अब आप पूरी एनालिसिस यहाँ से दीजिए निफ्टी और bank nifty.
हाय दोस्तों, तो मैं यहाँ पर मोस्टली नंबरों पे फोकस करता हूँ, ना कि कोई न्यूज़ पर, क्योंकि मेरा ये बिलीफ है कि जो दिखता है वो होता नहीं है और जो होने वाला होता है बाज़ार में दिखाया नहीं जाता।
जी
तो बेटर ये है कि हम लोग नंबर्स में बात करें, नंबर्स आंकड़ों को आधार बनाकर अगर अपने trade बनाएं तो प्रॉफिटेबिलिटी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इन्वेस्टर कम्युनिटी के लिए तो जोरदार दिन था आज, खूब पैसा बना होगा इंडियन stock market में। इनफैक्ट मेरा ऐसा समझना है कि अगर सौ पॉइंट का भी निफ्टी में अप अपसाइड मूवमेंट आता है तो हमारे जी डी पी को एक लाख सवा लाख करोड़ का कंट्रीब्यूशन होता है। तो चलिए अब अपन नंबरों की बात करते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा अपने व्यूअर्स को। मैं यहाँ पर आप लोगों को एक मैजिकल नंबर देता हूँ। मैजिकल नंबर हमारा ऐसा नंबर होता है जिसके नीचे चलने पर बाजार होता है करेक्टिव या फिर बेरिश, और मैजिकल फिगर के ऊपर चल रहा है बाजार तो वो स्ट्रेट अवे बुलिश है, कोई if and but नहीं है।
राइट जी
जब बाजार मैजिकल फिगर के नीचे चलेगा तब तो वहां पर दो धारणाएं बन सकती है बाजार की कि बेरिश भी हो सकता है और करेक्टिव भी हो सकता है, लेकिन मैजिकल फिगर के ऊपर है तो स्ट्रेट अवे वो बुलिश है। तो चलिए करते हैं बाजार की बात और देखते हैं किस तरह का बाजार रहा और किस तरह की एक्सपेक्टेशन है आगे।
जी।
आज के बाजार को अगर अपन थोड़ा सा रिव्यू करें तो बाजार ऑलरेडी हमारे पिछले आठ दस दिनों से, इनफैक्ट दो तीन हफ्तों से मैजिकल फिगर के ऊपर ही चल रहा है कंटिन्यूस।
जी
तो मैजिकल फिगर जो अपना आगे के लिए बन के आ रहा है वो मैजिकल फिगर अपना निफ्टी का है उन्नीस हज़ार छः सौ अस्सी का।
जी।
जब तक उन्नीस हज़ार छः सौ अस्सी का आंकड़ा नहीं कटता है तब तक मंदी नहीं करनी है।
हम्म
उन्नीस हज़ार छः सौ का आंकड़ा कटता है तो बाजार करेक्टिव हो सकता है short term to medium term के लिए, लेकिन उसके आसार मुझे अभी कम लगते हैं।
जी।
तो अब क्वेश्चन रहा कि और कहाँ कहाँ सपोर्ट ले सकता है, क्योंकि बाजार तो आज उन्नीस हज़ार नौ सौ तिरपन के आसपास बंद हुए हैं, nineteen thousand nine fifty three के आसपास।
जी
तो ऑब्वियसली मैजिकल फिगर में और आज के बाजार में बहुत दूरी है। तो बाजार के स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है नाइनटीन थाउजेंड एट एटी। अगर बाजार डिप में मिले तो मुझे ऐसा लगता है खरीदारी करनी चाहिए।
जी
नाइनटीन थाउजेंड एट एटी का पहला सपोर्ट होगा, नाइनटीन थाउजेंड एट थर्टी five का दूसरा सपोर्ट होगा और तीसरा सपोर्ट होगा नाइनटीन थाउजेंड सेवन फोर्टी का।
अच्छा।
ये सारे सपोर्ट जोन है। तो यहाँ पर जैसे आप आप लोगों की अगर तीन लॉट लेने की कैपेसिटी है तो हर एक एक सपोर्ट पे आप एक एक लॉट ले सकते हैं।
जी।
और अगर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है, कोई रैली को मिस नहीं करना चाहते, तो छोटी मोटी क्वांटिटी आप करंट मार्केट प्राइस में भी ले सकते हैं, लेकिन इतना भी ज़्यादा अग्रेसिव मत होइएगा कि करंट मार्केट प्राइस में एकदम पैसे लगा दिए।
जी।
अपने को लंबा चलना है, लंबा चलने के लिए लालच को दूर करना पड़ेगा, तभी हम लंबा चल पाएंगे। क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक दो रैली छूट जाएगी, आज तक बाजार में हमने कितनी न जाने कितनी रैली छोड़ी है। तो आगे हम कोशिश करते रहेंगे कि आपको सारी रैली कैपिटलाइज करवाएं। अब बात करते हैं बाजार बढ़ कहाँ तक सकते हैं। तो निफ्टी की मैं बात करूँ तो ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी का एक रेजिस्टेंस जोन है, लेकिन ये इतना मेजर रेजिस्टेंस नहीं है कि बाजार यहाँ पर थम जाए।
हम्म
तो अगर यहाँ से बढ़ते हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड सिक्सटी का एक जोन है और ट्वेंटी थाउजेंड सिक्सटी का जोन कटता है तो twenty thousand one fifty eight तक जा सकता है। मेरी एक्सपायरी की एक्सपेक्टेशन अबाउट ट्वेंटी थाउजेंड की है और अगर बाजार बहुत अच्छा गया, जिसके चांसेस भी हैं, और उसके चांसेस मैं साइकोलॉजिकल है आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। पहली बात तो मैजिकल फिगर के ऊपर चल रहा है बाजार, तो बाजार बुलिश है। दूसरी बात, कॉल ऑप्शन ट्रेडर्स जो होते हैं उसमें जैसा आप लोग सभी जानते हैं, जो ऑप्शन सेल करते हैं उनके पास अनलिमिटेड रिस्क होता है। तो अनलिमिटेड जब रिस्क होता है तब बाजार इसी तरह से एक्सपायरी के जब एक्सपायरी के नज़दीक आ जाता है और जब एक्यूमुलेशन जोन को तोड़ता है तो बाजार एक बड़े ब्रेकआउट के लिए तैयार हो जाता है। और पॉसिबल भी है ये कि कल गैप अप ओपनिंग देखने को मिले। कल हमारा वेडनेसडे, कल bank nifty की वीकली एक्सपायरी है और परसों हमारी फाइनल एक्सपायरी है सारे इंडेक्स की। तो अगर बहुत बढ़िया बाजार रहा तो twenty thousand two zero eight तक भी आराम से जा सकता है बाजार। तो जल्दबाजी बेचने की मत करिए। अगर इनकेस बाजार टूट भी गया तो रिग्रेट मत करिए। क्यों? क्योंकि ट्रेंड is a friend. आप मैजिकल फिगर को फॉलो करेंगे तो ट्रेंड को अपने आप फॉलो कर लेंगे।
जी।
तो अब आप लोगों को तीन सपोर्ट तीन रेजिस्टेंस मिल चुके हैं। अब इसे यूज़ कैसे करना है? बेसिकली नंबर्स को जब हम देखते हैं बाजार में तो हमारा दिमाग इसको प्रोसेस नहीं कर पाता है, क्योंकि तीन रेजिस्टेंस तीन सपोर्ट बाजार में घूमते रहते हैं। तो इसको विजुअल इफेक्ट में डाल देते हैं अपन। तो हम लोगों ने ये ऐसा मानना है हमारा कि दुनिया का सबसे आसान चार्ट है। इसमें आपको कोई इंडिकेटर्स नहीं लगाने, ना कोई बुलिंगर बैंड लगाना है, ना कोई पैराबॉलिक सार लगाना है, ना कोई एवरेजेस लाइन लगानी है, ना कोई ट्रेंड लाइन बनानी है, ना आपको दोजी कैंडल्स देखनी है जो लोग आइडेंटिफाई करते हैं रिवर्सल्स, कुछ नहीं करना है। तीन सपोर्ट तीन रेजिस्टेंस की लाइन ड्रॉ कर लेनी है हॉरिजॉन्टल। रेजिस्टेंस को हमने दिया हुआ है ब्लू लाइन, आप लोग जो मर्जी वो चाहें अपना कलर लगा सकते हैं। रेड लाइन सपोर्ट लाइन है और पिंक लाइन है मैजिकल लाइन। बस ये पिंक लाइन ना कटे बाजार में तब तक तेजी कंटिन्यू रहने की संभावना है। अब आप शायद आप लोगों के मन में ये भी क्वेश्चन होगा कि भाई ये बाजार भाग क्यों रहा है। तो आज फंडामेंटल्स तो बाजार के चेंज होते रहते हैं और यूजुअली फंडामेंटल्स आपको हमको सबको बाद में पता चलते हैं जब बाजार रैली दे चुका होता है। आज एक पॉजिटिव न्यूज़ आई, जैसे कि आप सुप्रीम कोर्ट ने अदानी ग्रुप को क्लीन चिट दे दी है। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन हम एक एक रीजंस को अगर बात करने जाएंगे तो हम बाजार को नहीं समझ पाएंगे। तो अब हमारे पास चॉइस एक ही है कि हम बाजार को नंबरों में समझ लें या फिर फंडामेंटल से समझ लें। फंडामेंटल समझना है तो उसके लिए बहुत लॉन्ग प्रोसेस है, कंटिन्यू उन चीज़ों को ऑब्जर्व करना होता है, उन चीज़ों को रिलेट करना पड़ता है मार्केट से। तो बेटर ये है कि आप लोग दुनिया का सबसे आसान चार्ट फॉलो करिए, लाइन मारिए, पैसा बनाइए। आज तक आप लोगों ने लाइन बनाई होगी तो हो सकता है कहीं टाइम भी वेस्ट किया होगा और पैसा भी वेस्ट किया होगा। यहाँ पर लाइन मारोगे तो हो सकता है पैसा बन जाए। तो पुष्कर सर, अब हम बढ़ते हैं bank nifty के चार्ट पर।
ये रहा bank nifty का चार्ट आप लोगों के सामने।
जी।
यहाँ पर भी मैंने जैसे निफ्टी में तीन सपोर्ट तीन रेजिस्टेंस बताए। अच्छा, एक बात और मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा, ये सारे जो चार्ट्स में दिखा दिखाए जा रहे हैं आप लोगों को स्क्रीन पर, ये फ्यूचर्स के हैं ना कि स्पॉट के।
जी जी।
तो आप लोग अगर एक्सपायरी यानी वीकली एक्सपायरी, मंथली एक्सपायरी पे भी अगर कोई काम करते हैं तो आप फ्यूचर और स्पॉट में जो डिफरेंस है, वैसे ही तो यूजुअली वो एक्सपायरी होते तक सेम ही हो जाते हैं।
एक्सपायरी पे सेम ही हो जाएगी, दोनों दोनों सेम हो जाएंगे।
तो फिर भी अगर आप कोई वीकली वीक डेज में अगर काम कर रहे हैं, वीकली एक्सपायरी पे काम कर रहे हैं, तो थोड़ा सा वो स्पॉट और फ्यूचर के बीच में जो डिफरेंस है वो तो हालांकि धीरे धीरे प्रीमियम डीके होता चला जाता है, तो आप उस फैक्टर को थोड़ा इंट्राडे trading में कंसिडर करके रखिएगा।
एक्चुअली बस पॉइंट ये है कि सर एनालिसिस फ्यूचर्स के हिसाब से बता रहे हैं, तो जो लेवल्स और जो यहाँ पर प्राइसिंग की बात हो रही है वो सब फ्यूचर्स के हिसाब से हो रही है, तो वो आप फ्यूचर के चार्ट के हिसाब से ये लाइंस प्लॉट है सारी, तो वो आप फ्यूचर्स पे प्लॉट कीजिएगा जब यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, तो एनालिसिस उसके अकॉर्डिंग करी गई है, ये आपको बताने के लिए है। Continue sir please.
तो bank nifty की बात करता हूँ, bank nifty नवंबर फ्यूचर की बात कर रहा हूँ मैं। फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है, लेकिन ये जो एन एस ई की क्लोजिंग आती है वो थर्टी थर्टी मिनट्स का एवरेज ट्रेडेड प्राइस का क्लोजिंग कंसिडर करता है एन एस ई।
जी
तो forty three nine eighty four का वो एवरेज है। तो लास्ट ने कल जब आप कोई बेस्ट फाइव देखता है तो वहाँ पर क्लोज आज का, यानी आज का जो कल क्लोज देखेंगे हम, वो forty three thousand nine eighty four का दिखेगा। तो मैं फ्यूचर के ही सपोर्ट रेजिस्टेंस दे रहा हूँ आप लोगों को। पहला सपोर्ट होगा forty three thousand nine twenty five का, दूसरा सपोर्ट होगा फोर्टी थ्री एट ट्वेंटी का और तीसरा सपोर्ट होगा फोर्टी थ्री सिक्स एटी का। बेहद स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो आज जिस हिसाब से क्लोजिंग हुई बाजार की, मुझे लगता है मैजिकल फिगर तो एटलीस्ट रिटेन कर जाएगा। अब बात करते हैं बढ़ कहाँ तक सकता है बाजार। तो ये तीन रेड लाइन और पिंक लाइन मैजिकल लाइन हो गई, तो forty three thousand five seventy five का मंदा होता हुआ तो कम दिख रहा है बाजार से। तो एक चीज़ की क्लैरिटी है कि बाजार यहाँ से टूटने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चार सौ पॉइंट दिखते हैं, लेकिन बढ़ने के लिए you never know, क्योंकि जब bank nifty अपना तांडव दिखाना चालू करती है तो एक एक दिन में पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार पॉइंट भी निकल लेती है।
हम्म जी
तो और एक्सपायरी के टाइम पर तो इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। रेजिस्टेंस होंगे इसके फोर्टी फोर टू एट्टी का। पहली जो ब्लू लाइन है वो रेजिस्टेंस है, पहला रेजिस्टेंस are one, दूसरा रेजिस्टेंस are to और तीसरा रेजिस्टेंस are three. ये पहली पहली ब्लू लाइन यहाँ पर थोड़ी सी मुझसे मिस्टेक हुई है, फोर्टी फोर टू एट्टी होना चाहिए, यहाँ पर फोर्टी फोर टू फोर्टी का लाइन प्लॉट हो गया। ऐसी गलती आप लोगों से भी हो सकती है, मुझसे भी हो सकती है, क्लैरिकल गलती है, माफ़ कीजिएगा। तो पहली पहली रेड पहली जो ब्लू लाइन है वो पहला रेजिस्टेंस, दूसरी blue line forty four four forty का बेहद स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, नो डाउट। जैसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट्स हैं वैसे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी है। Forty four thousand five thirty five का होगा तीसरा रेजिस्टेंस और यही होगा फाइनल ब्रेकआउट। अगर चौवालीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस के ऊपर स्टेबल हो जाता है बाजार, तो बाजार में एक फाइनल ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, जैसा हम निफ्टी में देख रहे हैं।
तो ये होगी कल के लिए एनालिसिस। अब आप लोग कमेंट करके बताइएगा कल का बाजार होने के बाद कैसी लगी आप लोगों को, क्या आप लोगों को ये लेवल्स काम में आए या फिर मैजिकल फिगर का कमाल देखने को मिला आप लोगों को। और ये चार्ट को प्रैक्टिस करना मत भूलिए, लाइन मारिए, पैसा बनाइए।
सो, यहाँ पर अमित जी ने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस तो प्रोवाइड कर दिए हैं, अपनी तरफ से भी बताने की कोशिश करिए कि बाज़ार इन्हें बेरिश नहीं दिख रहा है, आपको बुलिश दिख रहा है बाज़ार, और ब्रेकआउट की एक्सपेक्टेशन जैसे आप बता रहे हैं कि हो सकती है। यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है जो एम एफ लिखा है, मैजिकल फिगर। अब ये आप कैसे कैलकुलेट करते हैं, और ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट रहेगा क्योंकि लोग सीखना चाहेंगे, और जिस तरीके से आप एनालिसिस करते हैं तो हमारे चैनल पर सर हम ना टीचिंग पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, क्योंकि होगा क्या कि हर वक्त तो हम वीडियो नहीं बना पाएंगे एनालिसिस की, और लोग खुद से एनालिसिस करना सीख पाएँ, तो ये हमारा ज़्यादा फोकस रहता है।
जी राइट,
तो अब आप लोगों से एक चीज़ है, मैं अमित जी से टाइम ज़रूर लूँगा, अगर आप सर से सीखना चाहते हैं कि ये मैजिकल फिगर्स क्या हैं, कैसे प्लॉट की जाती हैं और कैसे हम खुद से एनालिसिस कर सकते हैं, अगर आप ये सीखना चाहते हैं सो आप कमेंट कीजिएगा we want to learn. अगर आप लिखेंगे we want to learn तो मैं सर को वो कमेंट्स दिखाऊंगा और सर का टाइम ज़रूर लूँगा। सो हमें कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर और आपका जो ये मैजिकल फिगर्स है इसके ऊपर एक एक कंप्लीट सीरीज लाने की कोशिश करेंगे।
मैजिकल फिगर
मेरा फोकस होता है एजुकेशन पे और वही हम कर रहे हैं, तो अगर आप कमेंट करेंगे तो वो हम सर को ज़रूर शेयर करेंगे।
जी।
फाइनली अगर आपको इनके एनालिसिस अच्छी लगती है तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, आप लाइक करके अपना प्यार भी दे सकते हैं। हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए you subscribe this channel, click on the bell icon, you go self made and जय हिंद।